Jammu Kashmir में लगातार आतंकी हमले जारी है। वहीं लगातार सरहद पार से कश्मीर में माहौल खराब करने के लिए पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है। बीते आठ दिनों में दूसरी बार बड़ी मुठभेड़ हुई। Jammu के Doda में हुई मुठभेड़ में तीन जवान और एक अधिकारी समेत चार लोग शहीद हो गए। इसके पहले आठ जुलाई को कठुआ में हुए मुठभेड़ में पाँच जवान शहीद हो गए थे। इन दोनों हमले की जिम्मेदारी कश्मीर सक्रिय आतंकी संगठन कश्मीर टाइगर्स ने ली है। दुख की बात यह रही कि दोनों ही घटनाओं में आतंकियों ने पीछे से वार किया और सेना के जवानों के हाथ नहीं लग सके। सेना ने अलग अलग इलाकों में आतंकियों की तलाश के लिए सर्च अभियान चलाया है। इस तलाशी अभियान के दौरान एक बार फिर आतंकियों ने सेना को फिर से चोट पहुंचाया है। बीते सोमवार को Jammu संभाग के Doda जिले के देसा के जंगली इलाके में सेना और आतंकियों की मुठभेड़ हुई, जिसमें सेना के जवान और अधिकारी घायल हो गए। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया और मंगलवार सुबह कैप्टन समेत तीन जवान ने देश के नाम अपने अपने प्राणों की आहुति दे गए। देश पांच वीर जवानों के बलिदान के दम से अभी उभर नहीं पाया था कि आतंकियों ने हमारे चार जवानों की जिंदगी छीन ली। सेना ने आतंकियों की तलाश में देसा के जंगली इलाकों में सघन तलाशी अभियान चलाया है। Doda का देसा इलाका ऊंचे पहाड़ों और जंगलों से घिरा हुआ है। यह मौसम में अक्सर धुंध रहता है। यहाँ ना तो बढ़िया सड़कें हैं, ना ही फ़ोन नेटवर्क आता है। इन सब चीज़ों का फ़ायदा उठाते हुए आतंकियों ने सेना को बड़ा नुकसान पहुंचाने में सफल रहे हैं। सेना के अधिकारियों ने बताया कि Doda में मुठभेड़ तब शुरू हुई जब राष्ट्रीय राइफल्स और Jammu Kashmir पुलिस के विशेष अभियान समूह के जवानों ने शाम करीब सात पैंतालीस बजे देसा वन क्षेत्र के धारी गोटे उरारबागी में संयुक्त घेराबंदी और तलाशी अभियान शुरू किया था। सेना की व्हाइट नाइट कोर ने एक्स पर पोस्ट में लिखा, विशिष्ट खुफिया सूचनाओं के आधार पर सेना और पुलिस की ओर से Doda के उत्तर में सामान्य क्षेत्र में एक संयुक्त अभियान जारी था। रात लगभग नौ बजे आतंकियों से संपर्क पैच रात लगभग नौ बजे आतंकियों से संपर्क स्थापित हुआ, जिसके बाद भारी गोलाबारी हुई। Jammu Kashmir में आतंकी हमलों में बढ़ोतरी हुई है। नौ जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शपथ ली थी। उसी दिन दहशतगर्दों ने रियासी में तीर्थयात्रियों को ले जा रही बस पर हमला किया था। इससे बस खाई में गिरने से नौ लोगों की मौत हो गई थी। आतंकियों की ओर से नौ से ग्यारह जून के बीच चार हमले किए गए। भारतीय सेना ने अपने पांच साथियों के सर्वोच्च बलिदान का बदला लेने के लिए जिला कठुआ के बिलावर के बदनौता में तलाशी अभियान तेजी से चल रहा है। बीते गुरुवार को जिला पुलिस लाइन कठुआ में बीएसएफ के special DG, Jammu Kashmir DGP RR Swain, Punjab के डीजीपी सहित सेना और खुफिया एजेंसियों के आला अधिकारियों ने उच्च स्तरीय बैठक की गई।